आज हम बनाएंगे इंडिन स्टाइल में फ्राइड राइस बहुत ही टेस्टी लगती है ये और आप देख सकते हैं कितनी कलरफुल बनी है बहुत जादा नुट्रिशियस है सबको बहुत पसंद आएगी आज मैं आपके साथ शेयर करें हूँ इंडिन स्टाइल फ्राइड राइस की रेसिपी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और हमें सपोर्ट करने के लिए चानल को जरूर सब्सक्राइब करें तो आएए देखते हैं से कैसे बनाया जाता है यहाँ पर मैंने लिया है एक नॉन स्टिक पैन और इसमें हम डालेंगे तीन बड़े चमच ओलिव ओल आप चाहें तो रिफाइन डॉयल का भी इस्तिमाल कर सकते हैं तेल के हलके गरम हो जाने पर हम इसमें डालेंगे आदा कप पनीर के क्यूप्स यहाँ पर पनीर को हम low flame फे shallow fry करेंगे फ्राइट पनीर का टेस्ट फ्राइट राइस में बहुत ही बड़ी आता है तो occasionally stir करते हो है जब तक पनीर golden brown ना हो जाए आपने इसे अच्छे से fry करना है अब पनीर के क्यूब्स को साइट पे कर दे और इसमें हम डालेंगे इंडियन तरका तो इसमें मैं डाल रहे हूँ दो तेजबात के पत्ते एक इंस्टिक दालचीनी की और एक साबुत लाल मिर्च इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चमच बारी कटा हुआ लसन और एक बड़ा प्याज रफली चौप करके प्याज और लसन को लाइटली सौटे करना है जब तक कि उसका रौ स्मेल ना चला जाए इनका कलर हमें जादा चेंज नहीं करना है तो ग्यास की फ्लेम को लो टू मीडियम पे ही रखे और इन्हें लाइटली सौटे करें इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप गाज़र, रफली चौप करके और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप हरी मटर यहाँ पे मैं frozen मटर का इस्तिमाल कर रही हूँ, अगर आपके पास ताजी मटर available हो तो उसका use करें इन्हें भी lightly saute करें और अब हम इसमें डालेंगे shimla milch यहाँ पे मैं एक green capsicum और एक red capsicum का इस्तिमाल कर रही हूँ आप चाहें तो colorful bell peppers का use कर सकते हैं और अगर आपके पास सिफ हरी shimla में छो तो उसका इस्तिमाल किया जा सकता है capsicum को हमें crunchy ही रखना है इन्हें over cook नहीं करना है अब इन्हें side picker कर दें और अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा टमाटर कद्दू कज करा हुआ इंडिन स्टैल में fried rice बना रहे हैं टमाटरों को जरूर डालें बहुत ही बड़िया टेस्ट आता है टमाटरों को अच्छे से सौते करें और अब हम इसमें डालेंगे स्वादनुसार नमक आदा छोटा चमच गरम मसाला पाउडर आदा छोटा चमच लाल मिर्श पाउडर और आदी छोटी चमच कसूरी में थी इन्हें भी अच्छे से मिक्स करें, मसालों को सौते करें और अब हम इसमें डालेंगे कुछ सौसेज तो यहाँ पर मैं यूस करी हूँ एक चमच डाक सोय सौस का एक चमच चिली सौस का और एक चमच ही टमेटो केचप का सौसेज की कौन्टिटी आप अपने टेश के अकॉर्डिंग लिए अज्जास कर सकते हैं अब इन सारी चीजों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लें गैस की फ्लेम को मीडियम पे कर दें और इन्हें ओवर कुक बिलकुल नहीं करना है वेजेटेबल्स का क्रंच बरकरार रहना चाहिए इन्हें मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगी बॉयल्ट राइस यहाँ पर मैंने राइस को 90% कुक कर लिया है उसके बाद इसे ठंडा करके हम इसमें यूस करेंगे ठंडा करके यूस करने से आपके चावल जब आप मिक्स करेंगे कभी भी तूटेंगे नहीं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चावल का हर एक दाना खिला-खिला बना हुआ है इन्हें बहुत ही जेंटली आपने मिक्स करना है राइस को हमेशा हलका सा अंडग कोख ही रखें फ्राइड राइस के लिए तो इन्हें अच्छे से मिक्स कर लें गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई पे कर दें आप देख सकते हैं कितना ब्यूटिफुल कलर आया है और अब बिल्कुल एंड में हम इसके उपर डालेंगे एक बड़ा चमच विनेगर का और फिर हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चमच स्लाइस्ट ओलिफ्स जस्ट तो मेक इट लुक वेरी कलरफुल और फिर हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चमच अलेपीनोस का फॉर्द स्पाइसिनेस इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लें ओवर कुक बिल्कुल ना करें गैस की फ्लेम को बंद कर दें और हमारी बहुती कलरफुल और निट्रिशिस फ्राइड राइस बिल्कुल तयार है तो आप भी इसे ट्राइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स पर वाचिंग